Hello everyone, welcome back to my channel, कैसे हो आप सब? So, आज मैं आप लोग साथ शेयर करने वाली हो Glittery Eyeshadow Palette का Review I hope वीडियो आपको अच्छा लगेगा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे दें, फ्लीज हिट दा लाइक बटन और मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया प्लीज मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए उसके बगल में एक बड़ा आपको जरूर हिट कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले चलिए वीडियो को स्टार्ट कर दे हैं So, guys, यह है वो पैलेट जो की है SFR Glitter Eyeshadow Palette यह मुझे काफी पर्सनली बहुत अच्छा लगा जब मैंने इसको बाई किया इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसको मैं शेयर कर लूँ So, इस तरीके की आपको इसमें पैकेजिंग मिलेगी इसकी कोई आउटर पैकेजिंग नहीं है इस तरीके की आपको पैलेमने पैलेट रिसीग होगा तो इस तरीके से यह ऑपन होता है इस तरीके साथ देख सब्सक्राथ यहां पेर बहुत ऐख सीफिल यहां पिर यहां को वेल जाएंगे 14 shades आपको यहां पर एबलेबन हो जाएंगे आप इसको देखिए कि यहां पर दो परपल है लिखे दो परपल कलर तु है बट यह लाइट है और यह उसे थोड़ा सा डाक है तु है जैसे यह दो दिया हूँ है बट इसको इसको अच्छी पैकेजिंग में मुझे रिसीव है आप देख सकते हैं इसके शेट काफी अच्छी उसके साथ एक अप्लिकेटर भी मुझे रिसीव है इसको यह इस अच्छी है और इससे मतलब I don't think कि इससे जो हमारा प्रोडेक्टर वो लग जाएगा तो आप ब्रिश तो मुझे नहीं इसकी समझ भाई बट हाजो इसके शेड्स यहां पर दिये हुए है वो काफी बहुत ही जादा अस्छे है जैसे कि आप देख सकते हो यह काफी जादा पिग्मेंटेट है बहुत जादा ग्लिटरी शेड में है और यह बहुत ही स्मूध फिनिश देता है मैं जब आप इसको आप्लाइ करोगो तो यह बिल्कुल गिर जाएगा या इस्पार्कल जो गिरने लगते बहुत ही स्मूध है बहुत अच्छे से आपके शे albums में यह डिंट को प्लेट मिल जाएगा अगर इस को आपको ओनलाइन भाइ करना है तो और यह जाए लगिन मैंे इसको ओनलाइन भाई नहीं किया मेने आपके लिए भाहर से लिया हुआ है ग licini 1000, 40 अ आपको बहुत वराइटी एबलेबल हो जाएंगी, बट जो मेरे पैलरेट कर दो है वो है जीरो टू कलर, है और यह थी आज की मेरी वीडियो, I hope यह वीडियो आपको अची लगी होगी, अगर आपको मेरी वीडियो अची लगी हो दें, let me know in the comment section box और मेरे वीडियो को like कर दीजिए, share कर दीजिए और subscribe कर दीजिए अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हुआ है so मिलती हूँ आपनी next वीडियो में तब तक के लिए, bye guys, love you all